हेलो दोस्तो पुनिताज फुट डाइरी में आप सभी का स्वागत है आज मैं आप लोग के साथ सेयर करूंगे लाल चौराई की एकदम हेल्दी रेसिपी तो चलिए सुरू करते हैं यहाँ पे लिया है मैंने लाल वाली चौराई इसको हम अच्छी तरह से साफ कर लेंगे इसमें से हम पतियां तोड लेंगे और इसका दंठल निकाल देंगे और इसे हम धो कर अच्छी तरह से कट कर लेंगे यहाँ पे लिया है मैंने कटी हुई चौराई आलू, प्याज, हरी, मिर्च, लासुन और एक बरी अब हम कडाही में डालेंगे सर्सो का तेल, तेल को अच्छी तरह से गरम होने देंगे तेल गरम हो गया है तो इसमें हम डाल देंगे जीरा और कटा हुआ लासुन, हरी, मिर्च लासुन और मिर्ची को थोड़ा सा हम भून लेंगे अब इसमें डालेंगे प्याज, प्याज को भी हम सुनहरा होने तक भूनेंगे झालेंगे बाल जज झो कि बूड़ा खो आथो यूद doğru हुआई! प्याज भी भून चुका है तो इसमें हम डालेंगे बरी अगर आपके पास बरी नहीं है तो इसे इसकीप कर दें इसमें हम कोई भी मसाला नहीं डालेंगे एकदम हेल्दी सबजी बना रहे हैं अगर आप मेरे तरीके से एक बार बना के देखिए बहुत ही टेश्टी सबजी बनती है तो इसमें अब हम डालेंगे कटा हुआ आलू आलू को भी अच्छी तरह से प्याज में मिक्स कर देंगे साथी में डाल देंगे चौराई इन्हें अच्छी तरह से मिला लेंगे झालMaybe बो सब्य कर देंगे के तरह से घ्याज मेंगे कि अरूपयोने इन्हें ऊच्छी तरह से मिला dönदिष आलू पलूप6 उतर उतर यृईタ लिहाफ बो शीडिया – को उपनाया उपर से डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, नमक को भी हम अच्छे से सबजी में मिला देंगे और ढग कर लो मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे जब तक आलू इसमे का सॉफ्ट न हो जाए बीच बीच में इसे हम एक दो बार चलाते रहेंगे झालेंगे बीच बीच के दो और आलेंगे यह देखिए दोस्तों चावराई की एकदम हेल्दी सबजी बनकर रेड़ी है अगर आप कोई रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूले